आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं नया सवेरा और अब वक्त हो चला है खेल जगत से जुड़ी खबरों का रुख करने का।
बिल्कुल, आप देख सकते हैं हमारे पीछे टीम इंडिया। तो बात करते हैं अब टीम इंडिया की। तो बीसीसीआई ने भारतीय क्रिकेट टीम के मुख्य कोच का ऐलान कर दिया। पूर्व सलामी बल्लेबाज Gautam Gambhir टीम इंडिया के नए मुख्य कोच बनाए गए हैं। बीसीसीआई के सचिव जय शाह ने Gautam Gambhir के नाम का ऐलान किया। गंभीर कुछ दिन पहले भारत को टी ट्वेंटी विश्व कप का खिताब दिलाने में अहम भूमिका निभाने वाले Rahul Dravid यानी मिस्टर डिपेंडेबल का स्थान लेंगे। देखिए इस खास रिपोर्ट के जरिए। लेकिन उससे पहले जुड़ते हैं गौरव के पास। गौरव, जो अब गंभीरता है वो नजर आने वाली है और ज्यादा भारतीय टीम में, क्योंकि उनके नए कोच Gautam Gambhir होंगे। जाहिर सी बात है जो उनका अनुभव रहा है, चाहे इंटरनेशनल क्रिकेट की बात करें या टी ट्वेंटी की बात करें, उसका फायदा मिलता हुआ नजर आएगा टीम इंडिया को।
ज़ाहिर तौर पर इसमें कोई दो राय नहीं, क्योंकि ये तस्वीर जो थी वो बहुत पहले ही साफ हो चुकी थी कि कहीं ना कहीं जो मैनेजमेंट है, जो बीसीसीआई है, उसने मूड कहीं ना कहीं बना लिया था कि Gautam Gambhir को ये जिम्मेदारी दी जाए, क्योंकि जिस तरह से Rahul Dravid ने पहले ही इस बात को साफ कर दिया था कि जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जो अभी हाल ही में ख़त्म हुआ वो उनका लास्ट असाइनमेंट रहेगा। तो इसके बाद इससे इससे पहले से ही जो थी वो प्रक्रिया जो थी वो शुरू हो गई थी और कहीं ना कहीं Gautam Gambhir पर जो नज़रें थीं वो बहुत ज़्यादा थीं, क्योंकि जिस तरह का उनका पूरा एक ट्रैक रिकॉर्ड रहा है पीछे का वो बहुत शानदार रहा है। जिस तरह से उन्होंने अपनी कप्तानी में दो बार आईपीएल में कोलकाता नाइट राइडर्स को चैंपियन बनाया और इस बार जब केकेआर ने जीता तो टीम के मेंटोर भी रहे। इसके अलावा अगर प्रोफेशनल क्रिकेट की बात कर लें तो जिस तरह से उन्होंने 2007 और 2011 की जो वर्ल्ड कप जो टीम थी उस फाइनल टीम में टीम का हिस्सा थे और वहाँ पर टीम को वर्ल्ड कप ट्रॉफी दिलाने में उनका बहुत बेहतर जो था वो बल्लेबाजी से योगदान रहा था। तो इन सब बातों का कहीं ना कहीं निचोड़ जो था वो कहीं ना कहीं बीसीसीआई को ध्यान में था। और जिस तरह से एक जो कोच होता है, अब ये नहीं है कि जो अगर, अगर Rahul Dravid की जगह Gautam Gambhir आए हैं तो बल, वो टीम को एक शुरुआत से कुछ बल्लेबाजी सिखाएंगे। कोच का सबसे बड़ा एक फैक्टर ये रहता है कि वो किस तरह से किस परिस्थितियों के बीच में टीम को जो है वो कैसे एक मजबूत बनाता है, मेंटली किस तरह से स्ट्रांग बनाता है और किस तरह से विपरीत परिस्थितियों के बीच में टीम जो है वो मैच को निकाले, इसकी आदत जो है वो किस तरह से टीम को लगे, इस पर कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा फोकस होता है। तो मैं समझता हूँ कि इसमें Gautam Gambhir जो है उनके सामने जो है वो चुनौती हालांकि काफ़ी बड़ी रहने वाली है, जिसकी शुरुआत जो है वो इसी महीने श्रीलंका के टूर से स्टार्ट होगी, जहाँ पर Gautam Gambhir जो होंगे उनका पहला असाइनमेंट जो होगा वो कहीं ना कहीं श्रीलंका का जो टूर है वहाँ पर होगा। इसके बाद अगर बात कर लें तो हम सबको पता है कि ये उनका जो कार्यकाल है वो 2027 तक है। तो इस कार्यकाल के बीच में एक टी ट्वेंटी का वर्ल्ड कप जो कि 2026 में है और 2027 में जो क्रिकेट का वनडे वर्ल्ड कप है वो भी सामने है। तो ऐसे में उनके सामने जो परीक्षा होगी वो इन दो वर्ल्ड कप की तो रहेगी रहेगी, साथ ही साथ ये भी देखना होगा कि वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप में भारत का जो रुतबा हर बार से बेहतरीन रहा है वो इस बार कहाँ जाकर के सामने आता है। जी
Rahul Dravid के बाद अब कमान संभालने वाले हैं Gautam Gambhir और 2027 तक वो बतौर भारतीय क्रिकेट टीम के कोच बने रहेंगे। फिलहाल गौरव, इन तमाम अपडेट के लिए आपका बहुत बहुत
बिल्कुल, तो किस तरह से गौरव बढ़ाने वाले हैं Gautam Gambhir भारतीय क्रिकेट टीम का, और ये देखना होगा। और सबसे अहम बात है, एक आक्रामक बल्लेबाज के तौर पर और फील्डर भी वो बहुत अच्छे माने गए, तो उस लिहाज से आप समझिए कि Gautam Gambhir के अनुभव का जो फायदा है वो उस टीम को मिलेगा और टीम को एक मार्गदर्शन, जैसा कि बहुत अच्छा गौरव ने कहा कि कोई क्रिकेट सिखाने के लिए या बॉलिंग सिखाने के लिए नहीं, लेकिन एक मार्गदर्शक के रूप में किस तरह से वो टफ सिचुएशंस को निपटने में टीम की मदद करेंगे।
जी बिल्कुल बिल्कुल सही कहा चल आपने। बिल्कुल स्ट्रैटेजी बनानी होगी, आगे की स्ट्रैटेजी बनानी होगी, क्योंकि जिस तरीके से टी ट्वेंटी आई में भारत का बेहतरीन प्रदर्शन रहा है, Rahul Dravid बतौर कोच के तौर पर एक बहुत ही बेहतरीन कोच निकल कर आया है। उस मौके पर Gautam Gambhir के पास तमाम चुनौतियां जरूर हैं, लेकिन उनके पास एक बेहतरीन टीम है। उस बेहतरीन टीम को आगे ले जाना होगा और श्रीलंका का अगला मैच है जिस पर अब सबकी निगाहें जो है वो टिकी रहेंगी।